नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों आज किस बूरी में आपको बताऊँगा कि Facebook एकाउंट का लिंक कैसे कोपी करते हैं दोस्तों कई बार होता क्या है कि कुछ दोस्त हमसे हमारा Facebook आड़ी पूछते हैं तो इसके लिए open करते है अपने Facebook एकाउंट को और Facebook एकाउंट open हो जाने के बाद यहाँ पे आपको click करना होगा इस तीन लाइन पे तीन लाइन पे click कर देने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपकी photo आती है और इसके बगर में यहाँ पे लिका हुआता है आपका name तो यहाँ पर आप इस name पर click किजेगा इसके बाद दोस्तों यहाँ पर तीन बिंदू बनी होती है तो आपको इस तीन बिंदू पर click करना होगा तो यहाँ पर दोस्तों आपकी profile का link होता है और simply दोस्तों आपको कुछ भी नहीं करना है आपको simply यहाँ पे क्लिक करना होगा copy link यहाँ पे आप क्लिक कीजेगा अब आपका facebook profile का link copy हो जाता है अगर आप इसे किसी को send करना चाहते हैं तो यहाँ से इसे हम cut कर देते हैं और cut कर देने के बाद for example के लिए मैं whatsapp पे इस link को अपने friend को send करना चाहता हूँ तो open करता हूँ अपना whatsapp और whatsapp open हो जाने के बाद मैं अपने friend की chat को open करता हूँ और यहाँ पे simply आपको paste कर देना होगा paste करने के लिए आप अपने finger से यहाँ पे थोड़ा देर के लिए press कीजिएगा तो यहाँ पे आपको एक option मिल जाता है paste का यहाँ पे paste पे click कर देने से यह link आपका paste यहाँ पे हो जाता है अब आप अपने दोस्तों को यहाँ से send कर दीजिएगा इस link को तो इस link पे click करने के साथ है आपके profile में वो आ जाएगा और आपसे वो जुड़ सकता है उमीद करता हूँ यह वीडियो आपके काम की होगी और आपको समझ में आई होगी दोस्तों अगर वीडियो अच्छे लगे तो इसे like कीजे share कीजे अपने दोस्तों में whatsapp facebook ग्रूप में और एसे simple simple वीडियो में अपने चैनल प्लेक के आते रहता हो तो आप मेरे चैनल को जोरू subscribe कीजिएगा मिलते हैं कि नए वीडियो में तब तक लिए अपना ख्याल रखिएगा बाई